हेलो दोस्तों, आज हम लोग फिर से ज्योग्राफी इकाई 1 10th class यानी मैट्रिकुलेशन खंड 1 का इकाई 1 का खंड ख प्राकृतिक आपदा और का एक परिचय के तौर पर हम लोग देखेंगे सभी लघु उत्तरीय और MCQ प्रश्न को। इसमें जितने भी लघु उत्तरीय और MCQ प्रश्न हैं वो आपके एग्ज़ाम के व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अगर आप लोग ने इस वीडियो को नहीं देखा है तो ज़रूर से पूरा देखिएगा ताकि आप लोग को ये समझ में आ सके कि हाँ एग्ज़ाम में किस प्रकार के प्राकृतिक आपदा से संबंधित यानी आपदा से संबंधित प्रश्न ज़्यादा से ज़्यादा बनता है। चलिए देखते शुरू करते हैं वीडियो को। और इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, नदियों में बाढ़ आने का प्रमुख कारण क्या होता है? यानी क्या कारण है कि नदियों में बाढ़ आती है? जल की अधिकता प्रमुख कारण बताना। जल की अधिकता से तो बाढ़ होती है लेकिन प्रमुख कारण ये नहीं है। अगला देखिए, नदी की तली में अवसाद का जमाव, यानी नदी के तली में अवसाद का जमाव ये भी नहीं है, लेकिन वर्षा की अधिकता जो है एक प्रमुख कारण हो जाएंगी। यानी अगर अधिक वर्षा हो रही है तो जाहिर सी बात है कि नदियों के पानी में वृद्धि हो गया, यानी जल का अधिकता हो जाएगा। तो प्रमुख कारण क्या होगा? बाढ़ की माने वर्षा की पानी में वृद्धि, यानी अधिक वर्षा होना। अगला 2 नंबर क्वेश्चन है, बिहार का कौन सा क्षेत्र बाढ़ ग्रसित क्षेत्र है? यानी पूर्वी बिहार नहीं है, दक्षिणी बिहार और पश्चिमी बिहार और उत्तरी बिहार। सबसे ज़्यादा बाढ़ से ग्रसित क्षेत्र जो हमारा होता है ये उत्तरी बिहार, जिसका सीमा हमारा नेपाल से सटा हुआ है। तो नेपाल से सटा हुआ था क्योंकि नेपाल से बहुत सारी नदियां आती हैं, जिससे हमेशा वो मतलब नेपाल से सटा हुआ जो क्षेत्र होता है, तराई क्षेत्र होता है, वहाँ हमेशा बाढ़ की पानी आ करके क्षति पहुँचाते रहती है। तो सबसे ज़्यादा प्रभावित क्षेत्र बिहार का उत्तरी बिहार होता है। और अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो ये सवाल आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि हमेशा इस क्वेश्चन को मतलब आपके एग्जाम में देखा गया है। तो इस क्वेश्चन में देखिए, गंगा दिया है, गंडक दिया है, कोसी दिया है, पुनपुन। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ग हो जाएगा। कोसी नदी जो है बिहार की शोक नदी होती है। शोक नदी अब उसे क्यों कहते हैं, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि बिहार की शोक नदी मतलब जो कोसी नदी है उसको शोक नदी ही क्यों कहते हैं, कारण क्या है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, बाढ़ क्या है? प्राकृतिक आपदा है, मानव जनित आपदा है या सामान्य आपदा है, इनमें से कोई नहीं। तो 4 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बाढ़ जो है एक प्राकृतिक आपदा है, यानी क इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, सूखा किस प्रकार का आपदा, यानी सूखा जो पड़ता है किस प्रकार का आपदा है? तो प्राकृतिक आपदा, मानवीय आपदा या फिर सामान्य आपदा। तो ये भी हमारा प्राकृतिक आपदा है, यानी सुखाड़ जब होता है तो प्राकृतिक आपदा के कारण ही सुखाड़ भी होता है। अगला है हमारा 6 नंबर क्वेश्चन, सूखे की स्थिति, यानी सूखे की स्थिति किस प्रकार की आती है? अचानक या पूर्व सूचना के अनुसार, यानी सूचना दे देता है उसके बाद आता है, या फिर अचानक से आता है, या धीरे धीरे, इनमें से कोई नहीं। तो जब सूखा की स्थिति होता है तो धीरे धीरे, यानी धीरे धीरे वर्षा कम हो जाती है, जिसकी वजह से सूखा का प्रभाव पड़ता है, सूखा जैसी घटना यानी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूखे के लिए जिम्मेवार कारक क्या है? यानी सूखा पड़ता है तो उसका क्या कारण है? तो कम वर्षा की, यानी वर्षा की कमी, या भूकंप, बाढ़ या ज्वालामुखी। तो सूखा किसकी कमी के कारण होती है? वर्षा की कमी, यानी वर्षा जब नहीं पड़ेगी तो जाहिर सी बात है सूखा पड़ेगा। और अगला क्वेश्चन है हमारा, सूखे से बचाव का एक प्रमुख तरीका क्या है? नदियों को आपस में जोड़ देना, या फिर वर्षा जल संग्रह करना, या फिर बाढ़ की स्थिति उत्पन्न करना, या इनमें से कोई नहीं। तो सूखे से बचाव के लिए हमें क्या करना चाहिए? वर्षा जल जो है उसे एकत्र करना चाहिए, चाहे कुआं हो या फिर एक नहर टाइप के बना करके उसमें हम लोग वर्षा के जल को एकत्र करके समय समय पर सूखा के जो भी आवश्यक है सिंचाई जैसी समस्याओं से निपटना चाहिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अति लघु उत्तर, यानी लघु उत्तरीय क्वेश्चन है हमारा। तो लघु उत्तरीय क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है हमारा, बाढ़ कैसे आती है, यानी स्पष्ट करना है कि बाढ़ कैसे आती है। तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर हम लोग देख लेते हैं, बाढ़ कैसे आती है। तो 1 नंबर क्वेश्चन हमारा है, अधिक वर्षा होने के कारण नदियों में जल का जमाव होता है, यानी जब अधिक वर्षा होती है तो नदियों में पानी का बहुत ज़्यादा मात्रा हो जाता है। साथ ही अवसादों के जमा होने के फलस्वरूप नदी तल की गहराई में कमी आती है। यानी अवसाद जो होती है उसके जम जाने के कारण क्या होती है, नदी की जो तली गहराई होती है अधिक में कमी आ जाती है। और क्या होता है, जैसे कि अवसाद जम जाएंगे तो जाहिर सी बात है कि पानी का स्तर ऊंचा हो जाएगा, उसी तली में कमी आ जाती है। नदी तल के वृद्धि होने के फलस्वरूप जल स्तर धीरे धीरे ऊपर उठता है। जब जाहिर सी बात है जब नीचे तल भरता जाएगा तो आपका जल का जो स्तर है ऊपर उठता जाएगा, जिसके कारण नदी तल तटबंधों के ऊपर दबाव बढ़ जाता है। यानी जो नदी तटबंध होता है उसके बांध जो बनाया गया रहता है उस पर दबाव पड़ने लगता है, जिसके जिस वजह से तटबंध टूट जाते हैं और नदी का जल विभिन्न क्षेत्रों में फैल जाता है, जिससे बाढ़ आ जाता है। यानी इन्हीं समस्याओं के चलते, यानी अगर नदी में ज़्यादा पानी हो जाए तो उसके साथ अवसाद आते हैं, जिसकी वजह से नदी का जो निचला हिस्सा है वो अत्यधिक बढ़ जाता है, यानी उभर जाता है, जिसकी वजह से पानी का स्तर जो होता है ऊपर बढ़ जाता है और नदी के पानी में वृद्धि तो होती ही है, प्लस उसका स्तर भी ऊपर पड़ जाता है, जिसकी वजह से बांध या तटबंध पे दबाव पड़ जाता है और तटबंध या बांध टूट जाता है, जिससे विभिन्न क्षेत्रों में जल का फैलाव हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 2, बाढ़ से होने वाली हानियों की चर्चा करें, यानी बाढ़ से किन किन समस्याओं का सामना करते हैं उसके बारे में देखते हैं। बाढ़ आने पर निम्नलिखित हानियों का सामना करना पड़ता है। अब वे कौन कौन सी हानियां हैं, तो देखिए एक नंबर में क्वेश्चन है, एक नंबर में ऑप्शन हमारा है, सॉरी एक नंबर हो जाएगा इसका, बाढ़ के कारण उपजाऊ मिट्टी पर लंबे समय तक जल जमाव हो जाता है, यानी जो उपजाऊ मिट्टी है बाढ़ की वजह से क्षतिग्रस्त हो जाती है, यानी लंबे समय तक जल का जमाव रहेगा तो जाहिर सी बात है वो जो मिट्टी होगा खराब हो जाएगा। और बाढ़ के दौरान वनस्पति जीव जंतुओं की मृत्यु भी हो जाती है, और अधिक बाढ़ आने की वजह से बहुत सारे माल जाल जो होते हैं उसमें दह जाते हैं और बहुत लोग भी उसमें दह जाते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारी समस्याओं का सामना उन्हें करना पड़ता है। और 3 नंबर पॉइंट है, बाढ़ के कारण सड़क एवं कभी कभी रेल मार्ग भी बाधित हो जाते हैं, और अधिक बाढ़ आ जाता है तो जिसकी वजह से क्या होता है, कभी कभी सड़क जाम हो जाते हैं और रेल मार्ग भी बाधित हो जाता है। और अगला पॉइंट है हमारा, बाढ़ के कारण महामारी जैसे मलेरिया, हैजा, चेचक जैसे रोग का प्रकोप भी बढ़ जाता है। यानी जब अत्यधिक जल का जमाव होगा उसमें विभिन्न प्रकार के मतलब कीटाणु पनपेंगे और डेंगू जैसे बुखार या बीमारियों का में इजाफा होगा, जिसकी वजह से बहुत सारी बीमारियां बढ़ेंगी। और इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, बाढ़ से सुरक्षा हेतु अपनाई जाने वाली सावधानियां को लिखें। बाढ़ से सुरक्षा हेतु अपनाई जाने वाली निम्नलिखित है, यानी सुरक्षा जो है निम्नलिखित है। तो पहला क्या है, बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में रहने वाले लोगों को नौका चालन का से संबंधित प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए। उन्हें यानी उन्हें नाव चलाने जैसे प्रशिक्षण हमें देना चाहिए ताकि वह अपने आप को अच्छा से बाढ़ की स्थिति में संभाल सकें। और बाढ़ आने से पूर्व सरकार द्वारा दी गई निर्देश और सूचना का पालन भी करना चाहिए। और 2 नंबर पॉइंट है, अगर बाढ़ आने वाली है तो सरकार को इसका पहले से ही खबर दे देनी चाहिए और उनके निर्देश को हमें फॉलो करना चाहिए। और अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला पॉइंट है हमारा, खाद्य सामग्रियों की व्यवस्था बाढ़ पूर्व ही कर लेनी चाहिए। जैसे सत्तू हो गया, चन्ना हो गया, गुड़ हो गया आदि सभी वस्तुओं को हमें बाढ़ से पहले ही सुरक्षित रख लेना चाहिए, ताकि अगर बाढ़ आने वाली स्थिति है तो उस समय तो सारे यातायात ठप रह जाता है, जिसकी वजह से हमें किसी प्रकार की भूखमरी की सामना न करना पड़े और ऐसी ऐसी वस्तुओं को हम लोग रख लेना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4 हमारा कि बाढ़ नियंत्रण के लिए उपाय बतावें। बाढ़ नियंत्रण के लिए निम्नलिखित उपाय अपनाने चाहिए, जैसे कि नदी तटबंधों को मरम्मत करने का कार्य करना चाहिए या और नदी तटबंधों के ऊपर वृक्षारोपण का कार्य भी करना चाहिए। सरकार के द्वारा विभिन्न नदियों को आपस में जोड़कर जोड़ने का कार्य भी किया जाना चाहिए, ताकि वह आपस में जुड़ जाए तो पानी का दबाव सभी क्षेत्रों में कम पड़े। और या ये भी हो सकता है सुदूर संवेदी प्रणाली के द्वारा बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का अध्ययन कर नियमित समय पर उसे जांच भी किया जाना चाहिए। ऐसी समस्याओं से निपटने के लिए हमें इन इन उपायों को अवश्य करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 5, सूखे की स्थिति को परिभाषित करें, यानी सूखे की स्थिति को परिभाषित करना है। तो औसत से कम वर्षा होने एवं भूमिगत जल स्तर के अधिक गहराई तक नीचे चले जाने से उत्पन्न समस्या सूखा कहलाती है। ऐसी समस्या को क्या कहते हैं? सूखा कहते हैं। सूखे का सबसे प्रमुख कारण भूमंडलीय ताप में वृद्धि, यानी भूमि के ताप में वृद्धि से भी सूखा का समस्या बहुत ही महत्वपूर्ण कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 6, सुखाड़ के लिए जिम्मेवार कारक का वर्णन करें। सुखाड़ के लिए जिम्मेवार कारण निम्नलिखित है, जैसे वनस्पति की कटाई, घरेलू ईंधन जैसे केरोसिन, डीजल, द्रवित पेट्रोलियम गैस के जलने से उत्पन्न प्रदूषण युक्त वायु या फिर भूमंडलीय ताप में वृद्धि। और नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अगला पॉइंट। अगला पॉइंट है वर्षा जल का संग्रह नहीं किया जाना या अनियमित वर्षा, यानी एक निश्चित रूप से वर्षा का नहीं होना भी सुखाड़ की स्थिति के लिए जिम्मेवार कारक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7 हमारा, सुखाड़ से बचाव के तरीके का उल्लेख करें, यानी अधिक संख्या में वनस्पति वनस्पतियों को लगाया जाना चाहिए। यानी सुखाड़ से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए? अधिक से अधिक वनस्पति लगाना चाहिए, वायु प्रदूषण के स्तर को कम करना चाहिए, नदी को आपस में जोड़ने का कार्य किया जाना चाहिए। और अगला पॉइंट है हमारा, वर्षा जल का संचयन घरों के छतों के ऊपर, कुओं में या फिर तालाबों या नहरों में किया जाना चाहिए। ऐसी ऐसी समस्या मतलब जैसे कि हो सकता है कि अगर बाढ़ सुखाड़ से बचना है तो हमें ऐसे ऐसे हथकंडे अपनाना चाहिए जो हमें आसानी से उपलब्ध हो सकता है। ये ऐसी समस्याओं से आप आसानी से हम लोग निपट भी सकते हैं, यानी कि किसी भी प्रकार के सुखाड़ से आसानी से बचा जा सकता है। चलिए इसी क्वेश्चन के साथ हम आज का ये वीडियो समाप्त करते हैं। और आप लोग से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरे वीडियो को अगर देखते हैं तो मेरे चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि इसके बाद और ही बेहतरीन टॉपिक पे वीडियो बनाएंगे और जिससे आप लोग को बहुत ही मज़ा आने वाला है। और एग्ज़ाम व्यू से याद रखिएगा कि कभी भी आप ऐसी ऐसी क्वेश्चनों से मतलब ऐसी ऐसी क्वेश्चनें मिलेंगी जो आपके एग्ज़ाम में बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है। और ये सभी जो क्वेश्चन है आपके लिए VVI question साबित होने वाला है। चलिए मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for the watching.